नमस्कार दोस्तों, पुराने जमाने में लोग कड़ी शारीरिक मेहनत करते थे, फिर भी उन्हें थकान और कमजोरी नहीं होती थी। आजकल कितना भी तगड़ा बंदा क्यों ना हो, थोड़ी सी मेहनत करते ही थकान महसूस करने लगता है। इसका सबसे बड़ा कारण खाने पीने की चीजों में हो रही मिलावट है। इसका मतलब यह है कि आज के समय में आपके खाने की थाली में कितनी ही महंगी चीजें क्यों न शामिल हो, इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि वो शुद्ध और स्वस्थ हो। दाल, चावल, सब्जी, दूध जैसी रोजाना खाई जाने वाली चीजों में मिलावट की खबरें रोजाना सुनने को मिलती है। जाहिर है मिलावटी खाने से कई गंभीर स्वास्थ्य समस्याएं हो सकती है और कई बार यह जानलेवा साबित होता है। खाने की इन चीजों में ऐसी चीजें और रसायन मिलाए जाते हैं जो सीधे रूप से किडनी, दिल, फेफड़े और आंतों को डैमेज कर सकते हैं। तो आइए हम आपको FSSAI के जरिए से बता रहे हैं कि आप असली नकली चीजों की कैसे जांच कर सकते हैं। चीनी में यूरिया की मिलावट जांच। एक पानी के गिलास में एक चम्मच चीनी मिक्स करें और उसे अच्छी तरह घोल दें। उसके बाद उसे सूंघें। अगर उसमें अमोनिया की स्मेल आती है तो समझ ले उसमें मिलावट है। हरी सब्जियों में मिलावट। सब्जियों को गहरा हरा रंग देने के लिए उनमें पैराफिन लिक्विड मिलाया जाता है। इसकी जांच करने के लिए एक गीले कॉटन को सब्जी के ऊपर लगाएं। अगर कॉटन का रंग नहीं बदला तो ठीक है, लेकिन अगर उसका रंग हरा हो गया तो समझ ले उसमें मिलावट है। असली नकली केसर की जांच। इसके लिए सबसे पहले एक कांच के जार में 70 से 80 डिग्री तक गर्म किया पानी भर ले। इसके बाद इसमें थोड़ा केसर डालें। अगर केसर में मिलावट नहीं है तो यह पानी में धीरे धीरे एक हल्का पीला रंग छोड़ेगा, जबकि मिलावटी केसर पानी में आर्टिफिशियल रूप से मिलाए गए रंग को तुरंत छोड़ देगा और यह रंग लाल या गुलाबी जैसा हो सकता है। दाल में मिलाया जा रहा है धतूरा। एक कांच की प्लेट में थोड़ी दाल डालें। अगर आपकी प्लेट में दाल के साथ कुछ काले बीज है तो समझ ले कि वो धतूरा के बीज है जो जहरीले हो सकते हैं। हालांकि बेहतर गुणवत्ता वाली दाल में यह बीज नहीं मिलेंगे। असली नकली सेला चावल की ऐसे करे पहचान। एक कांच की प्लेट में थोड़ा सेला चावल डालें। अब चावल के ऊपर सफेद रंग का भीगा हुआ चूना डालें। अगर असली है तो चूने के नीचे वाले चावल वैसे ही रहेंगे, जबकि नकली चावल का रंग लाल हो जाएगा। नकली गेहूं की जांच। दो कांच की प्लेट में थोड़ा थोड़ा गेहूं डालें। मिलावटी खाद्यान्न में अनाज में एक प्रतिशत से अधिक बाहरी पदार्थ नहीं होंगे, जबकि मिलावटी अनाज में काफी मात्रा में बाहरी पदार्थ होंगे। तो दोस्तों, इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।